आज का मेरा टॉपिक है hepatitis A. Hepatitis A को urdu में پیلا یرقان भी कहा जाता है और ये एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर जिगर डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है। सबसे ज़्यादा अफेक्टेड ऑर्गन अगर हम बात करें, मेन ऑर्गन इसमें जिगर है, यानी लीवर। Hepatitis A को समझने के लिए सबसे पहले जो वर्ड है हेपेटाइटिस, इसका हम लोग मीनिंग देखते हैं। वर्डली मीनिंग की बात करें तो हेपेटाइटिस वर्ड को मैं टू पार्ट्स में अगर डिवाइड करूँ, हेपेटाई और टिस। हेपेटाई का मतलब है लीवर यानी जिगर, और टी I S टिस का मतलब होता है इन्फ्लेमेशन यानी सोजिश। तो इस पूरे मतलब वर्ड का मतलब ये हुआ कि जिगर की सोजिश होती है इस बीमारी में। वैसे तो हेपेटाइटिस की काफ़ी सारी किस्में हैं, लेकिन स्पेसिफ़िकली Hepatitis A को इस वीडियो में हम लोग कम्प्लीटली डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि Hepatitis A basically होता क्या है, किन वजूहात की वजह से होता है, साइन एंड symptoms, अलामात इसकी क्या हैं, उसके अलावा इसके रिस्क फैक्टर्स, ट्रीटमेंट, तमाम चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Hepatitis A, इसके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाती है लीवर की, यानी जिगर की सोजिश हो जाती है। और ये किस वजह से होता है? Hepatitis A virus, जिसको हम HAV भी कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म है इसकी। अब ये वायरस कैसे फैलता है, स्प्रेड कैसे करता है? एक हेल्दी बंदे को जिसके अंदर वैक्सीन ना लगी हुई हो, अनवैक्सीनेटेड हो, हेल्दी बंदा हो, वो जब कोई खाना ऐसा खाता है या पानी ऐसा पीता है जिसके अंदर वायरस है, कंटेमिनेटेड हो जो वायरस से, तो उसकी वजह से उसके अंदर Hepatitis A की बीमारी हो सकती है। ठीक है। अब मेनली ये जो बीमारी है ना, ये गंदे पानी यानी कि जो जरासीम आलूद पानी है उसकी वजह से होती है, या खाना ऐसा खाया जिसके अंदर जरासीम मौजूद था, वायरस मौजूद था, और वो जैसे ही बंदा खाएगा तो वो उसके अंदर वायरस चला जाएगा। ठीक है। और पर्सनल हाइजीन का जो लोग ख्याल नहीं करते, जैसे टॉयलेट यूज़ करने के बाद हाथ वॉश करना लाज़मी है, अगर कोई इस चीज़ का ख्याल नहीं रखता तो उसके अंदर भी होने के चांसेस हैं। उसके अलावा सैनिटेशन का प्रॉपर अगर निज़ाम किसी एरिया में नहीं है तो वहाँ पे लोगों में बहुत चांसेस होते हैं कि उनको Hepatitis A हो जाए। अच्छा, अब हम लोग बात करें अगर इसकी अलामात की, इसके symptoms की, तो सबसे पहले तो बात यह है कि अगर ज़रूरी नहीं है कि हर एक पेशेंट में symptoms आएँ, कुछ लोग एसिम्टोमेटिक भी होते हैं, यानी कि उनके अंदर कोई अलामात नज़र नहीं आ रही होती। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता किसी को Hepatitis A हो गया है, वायरस की बॉडी में चला गया है, तो उसके अंदर क्या अलामात हमें देखने को मिल सकती हैं? तो सबसे पहले जो चीज़ आएगी वो है पेन। पेन जो है वो राइट साइड ऑफ एब्डोमेन, यानी कि जहाँ पे पेट में जिस जगह पे जिगर पड़ा हुआ होता है, ठीक है, वहाँ पे उस जगह पे ऊपर अगर आप हाथ से, मैं आपको डायग्राम से अगर दिखाना चाहूँ तो ये इस डायग्राम में अगर आप देखें, इस जगह पे राइट एब्डोमेन पे इस जगह पे पेन होगा, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा सिम्टम है वो है फीवर, बुखार हो सकता है। जॉन्डिस जो बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है, जिसमें स्किन का कलर, आँखों का कलर जो है वो पेल हो जाता है। پیلا یرقان इसको कहा ही इसी वजह से जाता है कि इसमें स्किन और आइज़ पेल हो जाती हैं। डायग्राम की मदद से अगर आपको दिखाऊं, ये देखें क्लियरली विजिबल है कितनी ज़्यादा येलोइंग हुई हुई है स्किन की, और आइज़ का भी अब देखें कलर कितना येलो हुआ हुआ है। उसके अलावा जो है डाइजेशन से रिलेटेड डिसऑर्डर यानी कि हाजमे से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। यूरिन का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो सकता है, फटीग, वीकनेस बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम और टायर्डनेस होगी, हालांकि काम भी इतना ज़्यादा नहीं किया होगा, कोई वर्कआउट नहीं किया होगा, फिर भी उनको ऐसा लगेगा जैसे बहुत थकावट हुई हुई है, ठीक है। उसके अलावा वॉमिटिंग, उल्टियाँ वगैरह और नाउजिया, दिल ख़राब होना, ये तमाम चीज़ें हो सकती हैं। फिर इसके अगर symptoms को हम थोड़ा सा एक्सटेंड करें तो इसके अंदर जो है भूख की कमी आपको देखने को मिलेगी, एपेटाइट रिड्यूस हो जाती है। उसके अलावा जोड़ों का दर्द भी हो सकता है। अब हम लोग बात करें अगर Causes of hepatitis A, किन वजूहात की वजह से Hepatitis A हो सकता है। पहली चीज़ तो ये है कि जो लोग पर्सनल हाइजीन का, सफाई सुथराई का ख्याल नहीं रखते, उनके अंदर ये चीज़ हो सकती है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि टॉयलेट यूज़ करने के बाद हैंड्स प्रॉपरली वॉश ना करना, और इस वजह से हो सकता है। उसके अलावा ऐसा है कि अगर कंटेमिनेटेड फूड खा लिया, यानी पानी ऐसा जिसके अंदर वायरस मौजूद था वो पानी पीने से, या फिर ऐसा खाना खाने से जिसके अंदर वायरस मौजूद है, इस तरह से ये बीमारी लग सकती है। उसके अलावा जो है ये जो सिरिंज होते हैं, एक तो होता है स्टेरिलाइज्ड, अगर नॉन स्टेरिलाइज सिरिंजेस हों उनकी वजह से हो सकता है। और एक कॉमन प्रैक्टिस, जैसे आजकल तो काफ़ी एडवांस दौर हो चुका है, ये चीज़ देखने को नहीं मिलती, लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं जो मैं जानती हूँ कि जहाँ पे ये चीज़ हो रही है। वो ये होता है कि एक बंदे को, एक पेशेंट को सिरिंज लगाई जिसको हेपेटाइटिस था, ठीक है, वही सिरिंज डिस्पोज़ किए बगैर वही सिरिंज दूसरे बंदे को जो हेल्दी था, जिसको कोई बीमारी नहीं थी, उसको अगर लगाई जाएगी तो उसको हेपेटाइटिस ईजीली लग सकता है, ठीक है। तो सिरिंजेस की मदद से, नीडल्स की मदद से इस तरह से फैल सकता है। उसके अलावा अगर कंटेमिनेटेड वाटर, वही बात है, फूड या वाटर किसी भी चीज़ में अगर जरासीम है तो ईजीली चला जाएगा। उसके अलावा जो लोग स्विमिंग करते हैं गंदे पानी में जहाँ पे वायरस मौजूद है, स्विमिंग करने के दौरान मतलब ज़ाहिर सी बात है कि थोड़ा बहुत पानी मुंह में और नाक में चला ही जाता है, तो उसकी वजह से फिर वायरस आपकी बॉडी के अंदर एंटर हो सकता है। उसके अलावा ऐसी जगहों पे जो लोग होते हैं जब वहाँ बहुत ज़्यादा रश हो, उन लोगों के अंदर चांसेस हैं। और अगर कोई बंदा सेक्सुअल कांटेक्ट में है किसी सिक पर्सन के साथ जिसको बीमारी हो Hepatitis A की, तो उसको भी ये वायरस अटैक कर सकता है।
और एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि अब एक बंदा बीमार है घर में तो उसका तौलिया, टॉवल, उसकी जो डिशेस हैं, बर्तन हैं और इस तरह की जो पर्सनल यूज़ की जो चीज़ें हैं वो अगर कोई और बंदा यूज़ करेगा तो उसको ये चीज़ लग सकती है, ठीक है। इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखा जाए। उसके बाद हम लोग बात करेंगे हेपेटाइटिस के रिस्क फैक्टर्स के बारे में। सबसे पहले वही चीज़ आ गई कि जो मैंने पीछे बताया कि जो सिरिंजेस शेयर करते हैं, शेयरिंग नीडल्स, इसकी वजह से फैल सकता है। और उसमें भी एक और चीज़ है, एक्सपोजर टू टॉक्सिक केमिकल के आगे अगर एक्सपोजर हो जाए तो उसकी वजह से हो सकता है, अनसेफ सेक्स की वजह से, और वैक्सीनेशन अगर किसी को ना लगी हुई हो, ठीक है, वायरल हेपेटाइटिस, क्योंकि Hepatitis A की जो है वैक्सीनेशन मौजूद है, तो अगर किसी ने लगवाई है तो उसके अंदर ये बीमारी नहीं हो सकती, वो सेफ़ साइड पे हो गया, ठीक है। और अगर किसी को पहले से कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हो तो उसके अंदर ये बीमारी होने के चांसेस हैं। और फिर वही चीज़ आ गई कि अनसेफ वाटर ड्रिंकिंग जो है, कंटेमिनेटेड वाटर पीने से, पानी पीने से लगता है। अब ये चीज़ आ जाती है कि हम लोग Hepatitis A को प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं खुद को। सबसे पहली चीज़ कि वैक्सीनेशन करवाएं, ठीक है, Hepatitis A की वैक्सीनेशन मौजूद है। उसके बाद साफ़ पानी पिएं, जो कि पीने के लिए यूज़ कर रहे हैं पानी वो भी साफ़ होना चाहिए, और जो खाना बनाने के लिए, सब्जियों को धोने के लिए, फ्रूट्स को धोने के लिए जो पानी यूज़ हो रहा है वो भी साफ़ होना चाहिए, ठीक है, ताकि आप बीमारी से दूर रह सकें। उसके बाद वॉश करना हैंड्स प्रॉपरली टॉयलेट यूज़ करने के बाद, ये आदत अपनी पक्की कर लें। उसके बाद अंडर कुक, जो आधा पक्का हुआ शेल फिश होता है, मतलब प्रॉपरली कुक नहीं होता, अंडर कुक जो है उसको भी ना खाया जाए। उसके बाद हम लोग हेपेटाइटिस की प्रिवेंशन के लिए और क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। अपने वैक्सीनेशन प्रॉपर करवाना, उसके बाद लीवर को हेल्दी रखना, ऐसे फूड, ऐसा लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना जिससे हमारा जिगर हेल्दी रहे, और प्रॉपरली कुक्ड फूड खाना, साफ़ पानी पीना, साफ़ पानी से फ्रूट्स वगैरह वॉश करना, और नेल्स जो हैं उनको प्रॉपरली कट करना। यानी कि जो बेसिक हाइजीन जो हमें इस्लाम सिखाता है ना, अगर हम उस पर अमल करें तो हम काफ़ी बीमारियों से दूर रह सकते हैं। अब हम बात करें अगर इसके ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल की, तो इसके लिए कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट एग्जिस्ट नहीं करता, क्योंकि ये जो Hepatitis A है ना, ये खुद ब खुद कुछ अरसे के बाद ठीक हो जाता है, ठीक है। और ये जो है ना ज़्यादातर केसेस में होता है कि कोई परमानेंट डैमेज, यानी कि ऐसा कह लें कि मुस्तकिल तौर पे कोई भी ऐसा नुकसान नहीं पहुंचाता लीवर को जो हमेशा के लिए हो। बहुत कम, बहुत कम, बहुत रेयर केसेस में ऐसा देखा गया है कि परमानेंट कोई डैमेज लीवर को हुआ हो, अदरवाइज़ ये बॉडी खुद ब खुद जो है एक फ़ेज़ में से गुजर के इसको ठीक कर लेती है, ठीक है, वायरस को ख़त्म कर लेती है।
और ज़्यादातर केस अगर हम थोड़ा सा टाइम स्पेन की बात करें तो ज़्यादातर केसेस जो हैं Hepatitis A के वो सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर जो है वो ठीक हो जाते हैं और कोई डैमेज भी परमानेंट नहीं रहता, ठीक है। उसके बाद इन केस के अगर ट्रीटमेंट की हम बात करें कि थोड़ी बहुत जो ड्रग्स वगैरह और किस तरह से इसको ट्रीट किया जा सकता है, तो उसमें ये आ जाता है कि डाइट एक तो प्रॉपर होनी चाहिए, उसके अलावा विटामिन थेरेपी दी जाती है, प्लेंटी ऑफ फ्लूइड्स, फ्लूइड्स बहुत ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं, ग्लूकोज़ का सोल्यूशन हो सकता है, स्वीट टी, मिनरल वाटर, उसके अलावा कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स कुछ पेशेंट्स में यूज़ किए जाते हैं, एंजाइम्स यूज़ किए जाते हैं, इंटेरोसॉर्बेंट्स यूज़ किए जाते हैं और एंटी इंटॉक्सिकेशन थेरेपी भी यूज़ की जाती है। Thank you so much for your attention.